गुड मॉर्निंग, मैं सज्जाद अंसारी dxnbaba चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे भाई जौनपुर से सवाल करते हैं कि मैं संडास करता हूं तो उससे थोड़े थोड़े छोटे छोटे कीड़े निकलते हैं, तो इसका मुझे इलाज बताइए। तो मेरे जौनपुर वाले भाई साहब या जितने भी लोग हैं इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में जो हमारे वीडियो सुन रहे हैं, उन तमाम लोगों के लिए एक मेरा सुझाव और मशवरा है, आप वो सुनिए गौर से। देखिए, ज़्यादातर बच्चों को ये कीड़े निकलते हैं। क्यों निकलते हैं? क्योंकि बच्चे मिट्टी खाते हैं और कुरकुरे, चिप्स, मैदे की चीज़ें, ऐसी वैसी चीज़ें खाते हैं, इसलिए होता है। तो अब मैं पूरी वीडियो बताता हूँ आपको, सुनिए। संडास कर, करते समय यानी लेटरिन करते समय छोटा छोटा कीड़े निकलते हैं। जैसे बच्चे को ज़्यादा निकलता है, जो बच्चे मिट्टी ज़्यादा खाते हैं या कब्ज वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, जैसे मोमो, चिप्स, तली हुई चीज़ें या नमकीन, मैदे की चीज़ें जैसे बिस्किट वगैरह वगैरह, तो ऐसे बंदों को कब्जियत के साथ साथ उसके कीड़े होने शुरू हो जाते हैं, सड़ने लग जाते हैं अंदर। इसलिए ज़रूरी है कि ऐसी चीज़ों से बचें और पानी कम पीते हैं। जो इंसान पानी कम पिएगा तो उसकी आंतों की सफाई नहीं होगी और दौड़ भाग नहीं करते, एक्सरसाइज सुबह सुबह नहीं करते, वर्जिश नहीं करते, और भी बहुत कारण है पेट में कीड़े होने के। इसका नुकसान क्या है सुनिए। नुकसान ये है कि बच्चा या आदमी कमज़ोर होता चला जाता है, पूरा जिस्म पीला हो जाता है, चक्कर आना, बुखार रहना, चिड़चिड़ापन, पढ़ाई में मन न लगना और ज़्यादा दिमाग तेज़ ना होना, शारीरिक विकास ना होना वगैरह वगैरह बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। और नुकसान नुकसान है इसका। वगैरह इलाज इलाज सुनिए, इलाज क्या है। गैनो चूरन सुबह शाम आप एक चम्मच लीजिए। ये हमारा गैनो चूरन है, देख रहे हैं। इस गैनो चूरन को आप सुबह शाम लेंगे हल्के गुनगुने गर्म पानी के साथ, तो आपकी कब्ज का सत्यानाश हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, कीड़े वीड़े सब मर जाएंगे। इसके अंदर इतनी ऐसी ऐसी चीज़ें डाला हुआ है जो कीड़ों को मारने की पूरा क्षमता है इसके अंदर, आंतों की सफाई करने की और तरह तरह की जो जोड़ों में दर्द होती है या और भी कई प्रॉब्लम में ये काम आती है। इसके अंदर गैनोडर्मा भी है, इसलिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये फ़ौरन मंगाइए आप।
और सुबह शाम मतलब ये कि जब आप सुबह उठें सोकर तो उठते ही सबसे पहले आपको क्या करना है, हल्का गुनगुना गर्म पानी में गेहूं के दाने के दाने के बराबर थोड़ा सा चूना मिला के उसको पी लीजिए पेट भर के। उसके बाद अपना ब्रश कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, देखिए आपके कीड़े भी मरेंगे और आंतों की सफाई भी होगी। इसके साथ साथ में आप ये लीजिए आरजी, ये जो हमारा आरजी कैप्सूल है, ये ये आरजी है डीएक्सन कंपनी की, डीएक्सन ऋषि गैनो। क्या है? डीएक्सन ऋषि गैनो, शॉर्टकट में आरजी बोला जाता है। इस कैप्सूल को आपको खाना है हर रोज़ खाना खाने से पहले, हल्का गुनगुना गर्म पानी के साथ, तो आपके कीड़े मर जाएंगे। और मधुरम बिस्किट मतलब कुकीज़, किसकी? स्पाइरुलिना की मधुरम कुकीज़ आती है, इसको आपको खाना है। और सुबह उठते ही दो गिलास या तीन गिलास हल्का गर्म पानी पियेंगे, जैसे मैंने पहले बोला है। और चूना जो मैंने बताया, इनके चूना के बहुत फ़ायदे हैं। हड्डी मजबूत होती है, बच्चों की हड्डी जो नाजुक होते हैं वो मजबूत होते हैं और आगे चल के फ्रैक्चर नहीं होंगे, गड्ढे नहीं होंगे। यानी चूने के बहुत लाभ है। इसके चूने के ऊपर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, आप फिर उसको सुनिएगा। और सुबह दौड़ने के लिए जो मैं बोला, तीस मिनट कम से कम रोज़ाना आप दौड़िए। परहेज़ क्या करना है, हर बादी यानी कब्ज़ वाली चीज़ें ना खाएं, जैसे चिकन ना खाएं। और सुबह पेट भरकर खाएं, दोपहर थोड़ा कम, और रात को जल्दी सोएं और बहुत कम खाएं। खाना चबाकर खाएं और गन्ने की तरह चूस चूस के खाएं। पानी एक कप से ज़्यादा ना पिएं। पानी खाना खाने के टाइम बिल्कुल ही ना पिएं, बेहतर यही है। अगर गले में फंस रहा हो तो थोड़ा हल्का ले सकते हैं, और एक घंटे या आधे घंटे के बाद पानी पीजिए ताकि वो खाना आपका हज़म हो जाए। और फिर पानी की मात्रा खूब बढ़ाइए, दो गिलास तीन गिलास एक एक घंटे में पीजिए। देखिए आपकी शरीर कितनी अच्छी फुर्ती होती चली जाएगी। और कोल्ड ड्रिंक, लिमका, ये तो बिल्कुल ही ना पीजिए। दूध की चाय और दूध में coffee two in DXN company की टू इन वन डालकर ही पिए, वरना दूध पीना ही नहीं चाहिए। दूध पीने की ज़रूरत ही क्या है? हमें हमारी बॉडी में बीस परसेंट एसिडिक खाना चाहिए और अस्सी परसेंट क्षारीय चाहिए, जो हरे साग सब्जी वगैरह वगैरह से आती है। तो बीस फीसद जो एसिडिक है वो तो हम इधर से ले लेते हैं, जैसे चिकन का या गोश्त खा लिया, और कई चीज़ें ऐसी हैं जो हम खा लेते हैं, इधर से हमें मिल जाती हैं एसिडिक चीज़ें।
दूध कभी अंडा खा लेते हैं, उससे भी मिल जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि जो हमारे जौनपुर वाले भाई साहब को पूरा सवाल का जवाब मिल गया होगा। आप इसको आजमाइए और मेरे को जितनी जल्दी हो फ़ोन करके ये प्रोडक्ट मंगाइए। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight seven one two nine one five two six, अट्ठानवे इकहत्तर उनतीस पंद्रह छब्बीस। और हमारे इस dxnbaba चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और इसे अगर पसंद आ गया हो तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि आपके ज़रिए से किसी को फ़ायदा हो जाए। तो दूसरों का फ़ायदा करने वाला इंसान का अल्लाह ताला यानी ईश्वर हमेशा फ़ायदा करता है। इसलिए आप दूसरों के बारे में हमेशा सोचिए, खुद का भला होगा। आप सोचेंगे हमारा फ़ायदा हो बाकी और मरता रहे तो फिर आपका भी फ़ायदा नहीं होगा। क्यों? क्या आप दुनिया में अकेले नहीं हैं? आप सभी इंसानों के साथ जुड़ कर रहना चाहते हैं। और सब इंसान खुश होंगे तो आप भी खुश होंगे और सारे इंसान दुखी होंगे तो आप हमेशा एक दुख सुख सुख नहीं रह सकते। हाँ, फिर आपके अंदर वो चीज़ अगर हो, दूसरों की दुखी, दूसरों को दुख देने से, मारने से आपको खुशी मिलती है, तब तो फिर आपको इंसान ही नहीं कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा आपको? इंसान का दुश्मन कहा जाएगा। इसलिए आप हमेशा दूसरों की भला करते रहिए। इसीलिए हम कहते हैं इस वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि दूसरों को फ़ायदा हो आपके हाथों से। Thank you इस वीडियो को सुनने के लिए। और अगर कोई भी सवाल जवाब हो आपके तो आप सवाल कर सकते हैं, जैसे हमारे जौनपुर वाले भाई साहब ने किया, उसका जवाब मिल गया, आप भी कर सकते हैं। और साथ में ये भी लिख दिया कीजिए कि मेरा नाम, मेरा फ़ोटो भी आनी चाहिए। इसलिए मैं इस, इस भाई ने कुछ नहीं बोला, इसलिए इसका मैं न नाम लिया न इसका फ़ोटो डाला। अगर आप चाहते हैं हमारा नाम भी हो और फ़ोटो भी आए तो आप मुझे बोल सकते हैं। Thank you, शुक्रिया।